Hello everyone, welcome to All Rounder Siblings. आज हम करेंगे ICSE board class seven geography chapter number six हम पढ़ रहे थे एनर्जी एंड पावर रिसोर्सेज, जिसके टू पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ये थर्ड पार्ट है, इस पार्ट में हमारे चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, लास्ट पार्ट में हमने पढ़ा था non renewable energy resources start किए थे हमने, जिसमें हमने सबसे पहला जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स पढ़ा था वो हमने पढ़ा फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स के अंदर हमने अलग अलग कैटेगरीज पढ़ी थी, like coal, petroleum, natural gas and power plants. इन सभी के बारे में पढ़ा था। आई होप आप सभी ने वो पार्ट अच्छे से देखा है एंड आपको समझ में आ गया। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको समझ में आ गया है या कुछ डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को प्लीज़ गाइज लाइक कीजिए, सपोर्ट करिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो देख रहे हैं। और साथ ही आप अपने जो आपके एल्डर ब्रदर सिस्टर्स हैं या फिर एल्डर आपके फ्रेंड्स हैं जो एट्थ क्लास में हैं या आने वाले हैं, आप भी हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा हमारे चैनल पर एट्थ क्लास का भी, और भी नए नए सब्जेक्ट्स हम ला रहे हैं। ठीक है, एट्थ क्लास का भी हमने बायोलॉजी कंप्लीट कर दी है, केमिस्ट्री चल रही है और जल्दी हम फिजिक्स भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स हम लाने वाले हैं। सेवन्थ के भी प्लस बहुत सारे सब्जेक्ट्स कर दिए हैं हमने सेवन्थ क्लास के। तो प्लीज़ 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 चैनल को सपोर्ट कीजिए। चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं, आगे का कंटिन्यू करते हैं, ये चैप्टर हम आज फिनिश करते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में हम करेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। ठीक है, तो हमें इसमें पढ़ना है न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में। ये नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स है न्यूक्लियर एनर्जी। तो क्या लिख रहा है, nuclear energy also called atomic energy. Nuclear energy को आप एटॉमिक एनर्जी भी बोलते हैं। Is obtained by the fission. Fission means होता है ब्रेकिंग अप, टूटना, of the nuclei of certain elements like uranium and thorium. Nuclear energy को आप एटॉमिक एनर्जी भी बोलते हैं। और ये जो एनर्जी होती है ये कैसे बनती है, कैसे ऑब्टेन होती है? कुछ एलिमेंट्स का जो न्यूक्लियाई होता है उसका फिजन होकर, फिजन यानी उसका ब्रेक होकर, कुछ एलिमेंट्स जैसे आपके यूरेनियम है, थोरियम है, इनका जो न्यूक्लियाई होता है यानी कि न्यूक्लियस होता है उसका जब ब्रेकिंग अप होता है तो ये एनर्जी प्रोड्यूस होती है। कौन सी? Nuclear energy. This process gives out a lot of energy and some harmful radiations. ये जो न्यूक्लियर एनर्जी ऑब्टेन करने का जो प्रोसेस होता है ये बहुत सारी एनर्जी गिव आउट करता है, बहुत सारी एनर्जी प्रोवाइड करता है और कुछ हार्मफुल रेडिएशंस भी प्रोवाइड करता है, ठीक है, जो हमारे लिए हार्मफुल होती हैं। The energy is use to heat water to make steam. वो जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है बहुत सारी, उसका यूज़ किया जाता है वाटर हीट करने के लिए, जिससे स्टीम बनेगी। The steam runs generators to produce electricity. और वो जो स्टीम बनती है वो स्टीम को यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी, मतलब जनरेटर रन करवाने के लिए, जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। So nuclear power is a kind of thermal power. इसलिए न्यूक्लियर पावर एक तरह की थर्मल पावर है। कैसी पावर है? थर्मल पावर है। कैसे बनती है न्यूक्लियर एनर्जी? कुछ एलिमेंट्स होते हैं उनके न्यूक्लियाई का फिजन होने से ये एनर्जी प्रोड्यूस होती है। इस प्रोसेस में बहुत सारी एनर्जी रिलीज़ होती है, ठीक है, और कुछ हार्मफुल रेडिएशंस भी आती है, बट वो जो एनर्जी होती है उसे यूज़ किया जाता है वाटर हीट करने के लिए। वाटर हीट होगा तो स्टीम बनेगी, स्टीम से जनरेटर्स रन करेंगे, जनरेटर चलेंगे और जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। Power plants that generate nuclear power require very little fuel. Jin power plants, जो power plant nuclear power generate करते हैं उन्हें बहुत थोड़ा सा ही फ्यूल चाहिए होता है, ठीक है, and they cause less pollution, और वो पॉल्यूशन भी बहुत कम फैलाते हैं than coal based power plants, ठीक है। जो न्यू, जो power plants nuclear power generate करते हैं उनमें थोड़ा सा ही लिटिल फ्यूल चाहिए होता है और वो कम पॉल्यूशन करते हैं as compare to coal based power plant. जो कोल बेस्ड पावर प्लांट होता है ना, यानी कि जहाँ पर फ्यूल के रूप में कोल को यूज़ किया जाता है, उसमें वो ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाता है, ठीक है, as compare to nuclear power plant वाले में। But the radiations and the waste from the process can be a problem. लेकिन ये जो न्यूक्लियर एनर्जी का प्रोसेस है, इससे जो रेडिएशंस आती हैं और जो वेस्ट निकलता है ना, ये एक प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम की बात है। Special structures are built to prevent radiation leakage, making the plant and the waste disposal facilities costly. Special structures बनाए जाते हैं, स्पेशल बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं ताकि ये जो रेडिएशंस रिलीज होती हैं उसका लीकेज बचाया जा सके, आसपास के लोगों को, जानवरों को, वाइल्ड लाइफ को कुछ परेशानी ना हो, नुकसान ना हो, उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए तो ऐसे स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं। और ऐसे स्ट्रक्चर बनाने की वजह से वो जो पूरा पावर प्लांट है और वहाँ की जो वेस्ट डिस्पोजल फैसिलिटीज़ होती हैं, वेस्ट को डिस्पोज करने की जो फैसिलिटीज़ होती हैं वो कॉस्टली हो जाती हैं, एक्सपेंसिव हो जाती हैं। An accident in the plant can cause radiation to leak out and harm people, plants and animals over a large area. अगर प्लांट में कोई भी एक्सीडेंट हो जाता है, यानी कि कुछ भी, अ, हार्मफुल इंसिडेंट हो जाता है, तो उससे रेडिएशंस जो हैं वो लीक आउट हो सकती हैं और लोगों को जो आसपास बहुत थोड़े लार्ज एरिया तक जो भी लोग हैं, जानवर हैं, पौधे हैं, वो उन सभी को नुकसान पहुँच सकता है। तो इसीलिए न्यूक्लियर एनर्जी से जो रेडिएशंस होती हैं उन्हें, उनके लिए स्ट्रक्चर्स बिल्ड करते हैं ताकि स्पेशल स्ट्रक्चर्स बनवाए जाते हैं ताकि ये जो रेडिएशंस हैं ये लीक ना हो और किसी को भी नुकसान ना पहुँचे। आगे बोल रहे हैं nuclear energy is non renewable. Nuclear energy आपकी नॉन रिन्यूएबल होती है as the ores of uranium, thorium etcetera will ultimately get used up. Non renewable इसीलिए है क्योंकि जो यूरेनियम थोरियम के ओर्स होते हैं, यानी कि जिन एलिमेंट्स में से यूरेनियम थोरियम निकाला जाता है वो अल्टीमेटली यूज्ड अप हो रहे हैं, यूज्ड अप होकर ख़त्म हो जाएँगे, इसीलिए हम इसे रिन्यू नहीं कर सकते बार बार, ठीक है। ये लिमिटेड क्वांटिटी में प्रेजेंट है ये जो एलिमेंट्स होते हैं। However this will take a long time as only a small amount of fuel produces a huge amount of energy. लेकिन ये जो, ये जो एलिमेंट्स हैं ये ख़त्म होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि अगर इनका थोड़ा सा ही अमाउंट यूज़ किया जाता है इन फ्यूल का तो उससे बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस करी जा सकती है। Nuclear energy is non conventional, ये नॉन कन्वेंशनल होती है nuclear energy. It is largely used as an alternative to other kinds of energy और न्यूक्लियर एनर्जी को दूसरे काइंड ऑफ दूसरी तरह की जो एनर्जीज होती हैं उसके ऑल्टरनेटिव के रूप में बहुत बड़े स्केल पर यूज़ किया जाता है। ऑल्टरनेटिव समझते हो, ऑप्शंस जो बोलते हैं कि आपके पास ये है और ये है तो आप कौन सा चूज़ करोगे, जो आपको ज़्यादा बेटर लगता है वो चूज़ करते हो। तो अदर काइंड्स ऑफ एनर्जी और न्यूक्लियर एनर्जी में से ज़्यादातर न्यूक्लियर एनर्जी को एज ऑप्शनल रखा जाता है। ठीक है, Kazakhstan, Canada and Australia lead the world in the production of uranium. ठीक है, the chief nuclear fuel, uranium आपका चीफ न्यूक्लियर फ्यूल है, मेन न्यूक्लियर फ्यूल है। तो ये यूरेनियम प्रोड्यूस करने में पूरे वर्ल्ड में कजाकिस्तान, कनाडा एंड ऑस्ट्रेलिया ये लीडिंग है। ठीक है, लीड कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं। USA, France, Japan, South Korea, China, Russia, Canada, Ukraine and Germany are some of the major producers of nuclear power. Nuclear power के मेजर प्रोड्यूसर्स और आपको यहाँ पर कुछ कंट्रीज़ के नेम दिए हुए हैं। इन इंडिया, इंडिया में uranium is mined mainly in Jharkhand. Uranium जो माइनिंग करी जाती है यूरेनियम की वो झारखंड में करी जाती है mainly. And large deposits have, और लार्ज डिपॉजिट्स में क्या होता है अभी हम आगे देखेंगे। देखिए यहाँ पर आपको एक न्यूक्लियर पावर प्लांट दिखाया हुआ है। Its thick dome is design to prevent radiation leakage. ये जो देख रहे हो ना, ये डोम, ये डोम है ना, तो ये थोड़ा थिक बनाया जाता है बहुत ज़्यादा ताकि रेडिएशन लीकेज ना हो, इसीलिए इसे थिक बनाया जाता है। ठीक है, हम न्यूक्लियर एनर्जी में आगे क्या पढ़ रहे थे, and large deposits have been located in Andhra Pradesh. और इसके लार्ज डिपॉजिट्स कहाँ पर हैं, आंध्र प्रदेश में लोकेटेड हैं। Thorium is obtained from the monazite sands found on the shores of Kerala. Kerala के किनारों पर एक तरह की सैंड पाई जाती है मोनाजाइट सैंड्स के नाम से, उसमें से थोरियम प्रोड्यूस किया जाता है। There are atomic power plants at, और एटॉमिक पावर प्लांट्स कहाँ पर हैं, तारापुर महाराष्ट्र में है, रावतभाटा राजस्थान, कलपक्कम एंड कुंदा कुंदनकुलम तमिलनाडु में, नरोड़ा उत्तर प्रदेश, ककरपारा गुजरात एंड कायगा कर्नाटका। ठीक है, यहाँ पर ये एटॉमिक पावर प्लांट्स सिचुएटेड हैं। जो हमारे नॉन रिन्यूएबल ENERGY RESOURCES भी कंप्लीट हो गए हैं। अब हमारा लास्ट टॉपिक बचता है इस चैप्टर का, कंजर्वेशन ऑफ ENERGY RESOURCES। जो ENERGY RESOURCES हैं हमारे पास वो हमें कंजर्व करना, हमें प्रोटेक्ट करके रखने पड़ेंगे, बचा कर रखने पड़ेंगे ताकि फ्यूचर जनरेशन भी इन्हें यूज़ कर सके। तो हमें कैसे ENERGY RESOURCES को हम कंजर्व कर सकते हैं वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे। Energy and power have many uses. Energy और पावर के बहुत सारे यूजेस होते हैं। We use them in homes, हम उनका यूज़ करते हैं घरों में, इंडस्ट्री में, एग्रीकल्चर में, ट्रांसपोर्टेशन में भी, और बहुत सारी फील्ड्स ऐसे हैं जहाँ पर हम एनर्जी और पावर का यूज़ करते हैं। At present most of the energy and power we use comes from exhaustible resources and these are steadily getting depleted. और आज की डेट में Most of जो एनर्जी और पावर हम यूज़ करते हैं वो एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज से आती है। एग्जॉस्टेबल यानी कि जो जल्दी ख़त्म हो जाएँगे और ये स्टीडीली गेटिंग डिप्लीटेड यानी कि वो जल्दी डिप्लीट होते जा रहे हैं, दिन पे दिन घटते जा रहे हैं। If we do not conserve them, अगर हम उन एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज को कंजर्व नहीं करेंगे, प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, they may soon be completely exhausted, और हो, ऐसा हो सकता है कि वो रिसोर्सेज जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएं, ख़त्म हो जाएं। Some ways of conserving energy resources are, कुछ तरीके दिए हुए हैं एनर्जी रिसोर्सेज को कंजर्व करने के। क्या-क्या तरीके हैं ये देखिए। सबसे पहला तरीका है judicious and selective mining of exhaustible resources like coal, petroleum and natural gas. Judicious and selective mining means जो एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज हैं उनकी जुडिशियस यानी कि अच्छे से और सेलेक्टिव माइनिंग करनी चाहिए, एकदम, अ, थोड़ा रोक रोक के कह सकते हो आप, या फिर चूज़ करके माइनिंग करनी चाहिए, जैसे कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की। Using improved technology to minimise wastage during mining and power generation. अब, अ, वेस्टेज को मिनिमाइज करने के लिए, मतलब जब माइनिंग करते हैं और पावर जनरेट करते हैं ना, तो उसमें बहुत ज़्यादा पावर जनरेशन होता है, और जब माइनिंग होती है तो वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है। तो उस वेस्टेज को मिनिमाइज़ करने के लिए हम इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी, जो आजकल एडवांस टेक्नोलॉजी हो गई है, तो वेस्टेज को मिनिमाइज़ करने के लिए हम उन टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ कर सकते हैं। Undertaking research to find new sources of energy and exploration to identify new deposits of known energy resources. और कुछ रिसर्चेस करना ताकि एनर्जी के नए सोर्सेज को हम खोज सकें, ठीक है, उन्हें यूज़ करने के तरीके देख सकें, और exploration to identify new deposits of known energy resources, और जो हमारे पास हमें जो एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में पता है उनके नए नए डिपॉजिट्स को खोजना। ये खोजेंगे तो अलग-अलग जगह पर हो गया, एक ही जगह पर करोगे तो वो तो जल्दी खत्म हो जाएंगे ना। तो अलग-अलग डिपॉजिट्स अगर हमें पता होंगे कि ये एनर्जी रिसोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं तो हम वहाँ पर माइनिंग कर सकते हैं। Using inexhaustible sources of power instead of exhaustible sources. Exhaustible sources की जगह हम इनएग्जॉस्टेबल सोर्सेज ऑफ पावर को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एग्जॉस्टेबल हो गए जो जल्दी खत्म हो जाते हैं, इनएग्जॉस्टेबल हो गए जो कभी खत्म नहीं होंगे, है ना। जैसे यूजिंग वाटर, सनलाइट और wind instead of fossil fuels to generate power. Power generate करने के लिए हम फॉसिल फ्यूल्स यूज़ करने की जगह वाटर, सनलाइट और विंड से पावर जनरेट होती है तो उन्हें हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Preventing wastage of power, for example by turning off lights, fans, ACs, heaters when they are not needed and, ठीक है। ये बोल रहे हैं कि पावर वेस्ट करने से हमें प्रिवेंट करना चाहिए, ठीक है। जो इलेक्ट्रिसिटी है उसे प्रिवेंट करने से बचना चाहिए। जैसे जब काम में नहीं है तो लाइट्स, एक्स्ट्रा लाइट्स ऑफ कर दीजिए, एक्स्ट्रा फैंस ऑफ कर दीजिए, एसीज ऑफ कर दीजिए, हीटर्स ऑफ कर दीजिए, जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं उन्हें जब यूज़ में नहीं है तो आप उन्हें ऑफ कर दीजिए। Using energy saving devices like C F L and L E D bulbs and appliances marked with energy stars.
ठीक है, क्या बोल रहा है? एनर्जी सेविंग डिवाइसेस को आपको यूज़ करना चाहिए, जैसे सी एफ एल और एल ई डी बल्ब्स होते हैं और कुछ अप्लाइंसेज होते हैं जिनमें एनर्जी स्टार्स मार्क्ड होते हैं, तो वो एनर्जी सेविंग डिवाइसेस होते हैं यानी, ठीक है, वो एनर्जी प्रोटेक्ट बचाते हैं, तो उन अप्लाइंसेस को आपको यूज़ करना चाहिए। तो इस तरीके से कुछ तरीके दिए हुए हैं कि जिस तरीके से हम एनर्जी रिसोर्सेज को कंजर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है energy use in a society. एक सोसाइटी में, एक समाज में एनर्जी कैसे यूज़ करती है, होती है। Households account for a large share of the total energy used in a country. एक कंट्री में टोटल एनर्जी जो यूज़ करी जाती है उसका मेजर पार्ट हाउस होल्ड को जाता है। घरों में बहुत ज़्यादा एनर्जी यूज़ होती है, होती है नहीं। Generally there are significant variations in energy use between households located in cities and villages. अब ज़्यादातर क्या होता है, बहुत वेरिएशन है एनर्जी यूज़ का, किसके बीच में, हाउस होल्ड जो, जो घर सिटीज़ में है और जो घर विलेजेस में है उनके बीच में, अ, एनर्जी का वेरिएशन बहुत ज़्यादा है, एनर्जी यूज़ करने का variation. Even within an area, और तो और एक एरिया में ही there are differences between households depending on livelihood, income and lifestyle. ठीक है, एनर्जी किस घर में कितनी यूज़ हो रही है वो डिपेंड करता है ना कि उस घर के लाइव लाइवलीहुड कैसा है, इनकम कैसा है, लाइफस्टाइल कैसा है, उस चीज़ पर डिपेंड करता है। ठीक है, the overall pattern of household energy consumption shows the status of welfare and also the level of economic development in a country. पूरे घर में जितनी एनर्जी कंजम्पशन हो रहा है, जितनी एनर्जी यूज़ हो रही है, उसका जो पूरा पैटर्न होता है वो उसका स्टेटस बताता है और उस कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट का लेवल क्या है वो भी हमें पता लगता है। Generally as the economy develops and people's income increases, more energy is consumed. Generally common sense की अगर हम बात करें तो इकोनॉमी डेवलप होगी और लोगों की जब इनकम इंक्रीज होती है तो ज़्यादा एनर्जी यूज़ होती है, है ना। पहले तो किसी के पास कुछ नहीं होता, फिर क्या होता है धीरे धीरे जब फ्रिज आया तो फ्रिज से एनर्जी कंज्यूम हुई, फिर एसीज, हीटर, फैन, सब अप्लाइंसेस बढ़ते चले गए कि आपकी इनकम इंक्रीज होगी तो अप्लाइंसेस भी ऐसे बढ़ते चले जाएँगे नहीं, है ना। तो ऐसा ही होता है कि इनकम बढ़ेगी तो एनर्जी भी उतना ही एनर्जी कंजम्पशन इंक्रीज हो जाएगा। इन इंडियन विलेजेस, ये तो नॉर्मल बात हो गई। अब इंडियन विलेजेस की बात करें, firewood and dung cakes are widely used as fuel for cooking and heating. गाँव जो होते हैं भारत में, जितने भी गाँव हैं वहाँ पर फायरवुड, लकड़ी या फिर डंग केक्स को, जो गो, गोबर के उपले बोलते हैं जिन्हें, डंग केक्स को ज़्यादातर यूज़ किया जाता है एक फ्यूल की तरह कुकिंग में और हीटिंग में। ठीक है, kerosene is often use for lighting, बिजली जलाने के लिए कैरोसिन का यूज़ किया जाता है, मतलब जो कैरोसिन से लैंप्स वगैरह चलते हैं उनके लिए बोल रहे हैं। However these fuels are rather polluting, लेकिन ये फ्यूल्स जो हैं पॉल्यूटिंग होते हैं, पॉल्यूशन करते हैं। They are used mainly because other kinds of fuel like LPG and electricity are harder to get.
ये फ्यूल्स जो होते हैं ये पॉल्यूशन तो करते हैं, लेकिन इन्हें ही यूज़ किया जाता है गाँव में, क्योंकि दूसरे तरह के जो फ्यूल्स होते हैं जैसे एलपीजी है, इलेक्ट्रिसिटी है, वो उन एरिया में बहुत मुश्किल हो जाता है मिलना। इन टाउन्स एंड सिटीज़, अगर हम टाउन्स और सिटीज़ की बात करें तो use of firewood is very low. लकड़ी का जो यूज़ किया जाता है वो बहुत कम किया जाता है। The demand for LPG and electricity increases as the income of a household increases. अगर किसी के घर की इनकम इंक्रीज होती है, किसी पर्सन की इनकम इंक्रीज होती है, तो उसके घर में एलपीजी और इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड भी इंक्रीज हो जाती है। And its members begin to use electric lighting, refrigeration, air conditioning and various electrical appliances. ठीक है, अगर किसी पर्सन की इनकम इंक्रीज हो गई है तो एलपीजी और इलेक्ट्रिसिटी इंक्रीज, डिमांड इंक्रीज हो जाएगी और उस घर के जो मेंबर होंगे वो इलेक्ट्रिक लाइटिंग यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे, रेफ्रिजरेशन यानी कि फ्रिज यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे, एयर कंडीशनिंग यानी कि एसी और भी अदर जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं तो वो भी उन्हें स्टार्ट यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे। सो इन जनरल, अगर हम जनरली ओवरऑल बात करें, low income households in villages use smaller amounts. गाँव में जिनकी इनकम कम होती है, जिन घरों की लो इनकम होती है, वो स्मॉल अमाउंट यूज़ करते हैं and more polluting forms of energy वो यूज़ करते हैं। एनर्जी का स्मॉल अमाउंट यूज़ करते हैं और ऐसे फॉर्म्स यूज़ करते हैं जो ज़्यादा पॉल्यूशन करते हैं। While high income households जो होते हैं सिटीज़ में, जो शहरों में जिनकी हाई इनकम होती है, वो लार्ज अमाउंट और cleaner form of energy use करते हैं। This situation is expected to change gradually as the access to electricity increases. ये सिचुएशन जो है धीरे धीरे चेंज हो रही है, ऐसा सोचा जा रहा है कि ये सिचुएशन चेंज हो जाएगी क्योंकि जैसे इलेक्ट्रिसिटी का जो एक्सेस है ना वो इंक्रीज होता जा रहा है। आप देख रहे हो ना गाँव में भी बिजली पहुंचती जा रही है धीरे धीरे, तो ये सिचुएशन भी चेंज हो रही है। India has started a rural electrification programme. India ने एक रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम स्टार्ट किया है। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम यानी गाँव में भी बिजली, घर घर बिजली बोलते हैं। And electricity has already reached many villages, और आज तक की डेट में बहुत सारे गाँव में इलेक्ट्रिसिटी पहुँच गई है और कहीं गाँव में पहुँचने भी वाली है। देखो ये पिक्चर में क्या दिखा हुआ है, in Indian villages, Indian villages में ट्रेडिशनल स्टोव्स, ठीक है, ट्रेडिशनल स्टोव है that burn firewood and dung cakes. यहाँ पर फायरवुड और डंग केक्स लगाए जाते हैं और कॉमनली यही यूज़ किया जाता है खाना पकाने में, और इसे हम ट्रेडिशनल लैंग्वेज में चूल्हा बोलते हैं। ये क्या है? चूल्हा है। किसी ने खाई है चूल्हे की रोटी? ज़रूर बताना मुझे, ठीक है, कैसी लगती है? बहुत अच्छी लगती है। अब देखिए गाइस, ये चैप्टर तो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इस चैप्टर के एक्सरसाइजेस कर लेते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है। देखिए इसमें सबसे पहला है फिल इन the blanks अब हमें करने हैं। The heat for generating dash power usually comes from burning fossil fuels. Heat जिसे यूज किया जाता है जनरेट करने के लिए, कौन सी पावर जनरेट करने के लिए, जो ज़्यादातर किससे आती है? फॉसिल फ्यूल्स बर्न करने से। तो फॉसिल फ्यूल बर्न करने से कौन सी हीट प्रोड्यूस होती है? थर्मल पावर प्रोड्यूस होती है। Atomic power is another name for dash power. Atomic power किसका दूसरा नाम है? न्यूक्लियर पावर का। Dash is a renewable resource that we can generate by planting trees. Plant trees को प्लांट करके ऐसा कौन सा रिन्यूएबल रिसोर्स है जिसे हम बार बार रीजनरेट कर सकते हैं? वो है आपका वुड।
ठीक है। Dash power is generated by building dams on rivers. कौन सी पावर हम जनरेट कर सकते हैं रिवर्स पर? अगर हम डैम्स बना दें तो कौन सी पावर हमें मिल जाएगी? हमें मिल जाएगी hydro power. The Sardar Sarovar project is on the river. Sardar Sarovar जो प्रोजेक्ट है वो कौन सी रिवर पर है? नर्मदा रिवर पर है। The Jaisalmer wind park is in the state of. Jaisalmer wind park कहाँ पर है? राजस्थान में है। The energy for generating dash power comes from the sun. कौन सी पावर जनरेट करने के लिए वो एनर्जी सन से आती है? वो होती है आपकी solar energy. In India dash is widely used as a fuel for lighting lamps. India में लैंप्स जलाने के लिए ज़्यादातर फ्यूल के रूप में क्या यूज़ किया जाता है? कैरोसिन यूज़ किया जाता है। तो ये हमारे फिल इन the blanks हो गए। हम करते हैं चूज the correct options, जिसमें सबसे पहला है आपका what kind of power is generated from running water. बहते हुए पानी से किस तरह की पावर जनरेट करी जाती है? थर्मल, हाइडल, न्यूक्लियर, सोलर। तो हाइडल पावर जनरेट करी जाती है। Which of the following is not a conventional source of power. इनमें से कौन सा एक कन्वेंशनल सोर्स ऑफ पावर नहीं है? वो है आपका यूरेनियम। ठीक है, ये नॉन कन्वेंशनल था। Among the following renewable sources of energy which one is the most polluting. ये नीचे आपको कुछ रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाने वाला है? वो है आपका वुड। देखो वाटर, विंड, सनलाइट, ये तो पॉल्यूशन थोड़ी फैलाते हैं, तो वुड आपका ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाता है। Tehri dam is in the state of. Tehri dam कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड। तो उत्तराखंड में है। Which of the following is not widely used as a cooking fuel in India. इनमें से कौन सा एक कुकिंग फ्यूल के रूप में यूज़ नहीं किया जाता है इंडिया में? वुड, केरोसिन, एलपीजी, सीएनजी। तो केरोसिन यूज़ नहीं किया जाता है। Which of the following is a thermal power plant. इसमें से कौन सा एक थर्मल पावर प्लांट है? विंध्याचल, मुपंडल, भाखड़ा नंगल और इडुक्की। तो Vindhyachal. Which of the following is not the site of a nuclear power plant. Nuclear power plant की इनमें से कौन सी साइट नहीं है? कलपक्कम, कक्करपार, ककरापार, कायगा, कोरबा। तो Korba. Pick the incorrect statement. इसमें से आपको गलत स्टेटमेंट बतानी है। पहला है a large share of the power generated in the world is thermal power. ठीक है, पूरे वर्ल्ड में जितनी भी पावर जनरेट होती है उसका मेजर पावर थर्मल पावर होता है। यस, ये तो सही है स्टेटमेंट आपका। Most of the power generated in India is hydro electric power. ज़्यादातर जो इंडिया में पावर जनरेट होती है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक होती है। Yes. Solar power is generally use an alternative to other forms of power. Solar power का यूज़ किया जाता है generally other forms of power के ऑल्टरनेटिव में। फॉल्स, ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है। और लास्ट क्वेश्चन बोल रहा है nuclear power plants need very small amounts of fuel. Nuclear power plant में स्मॉल अमाउंट ऑफ फ्यूल चाहिए होता है। यस, हमने यही तो पढ़ा था, है ना, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Solar power is generally use as an alternative to other forms of power. ठीक है, ये देखिए which of the following statement is not true for India. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इंडिया के लिए ट्रू नहीं है? Generally as people's income increases more energy is consumed. ज़्यादातर क्या होता है जब लोगों की इनकम इंक्रीज होती है तो ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम होती है। ये तो ट्रू है, आपको not true बताना है, ध्यान रखना। The demand for LPG and electricity increases as income increases. जैसे इनकम इंक्रीज होती है तो एलपीजी और इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड भी बढ़ती है। येस, ट्रू है ये भी। Urban households use more energy than village households do. गाँव के घरों, शहर के जो घर होते हैं वो ज़्यादा एनर्जी यूज़ करते हैं as compare to village households. Yes, true.
Urban household use more polluting forms of energy than village households do. शहरों में ज़्यादा polluting form of energy use किया जाता है, यानी कि ऐसे फॉर्म ऑफ एनर्जी यूज़ किए जाते हैं जिससे ज़्यादा पॉल्यूशन फैलता है as compare to village households. ये स्टेटमेंट आपका गलत है, क्योंकि गाँव में ऐसे एनर्जीज के फॉर्म्स ज़्यादा यूज़ करे जाते हैं जो ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाते हैं, जबकि शहरों में ऐसा नहीं होता। तो ये स्टेटमेंट आपका ट्रू नहीं है इंडिया के लिए। तो गाइज ये एक्सरसाइजेस तो हमारी कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं जिसमें हम करेंगे question answers and distinguish between the following. तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। कुछ भी अगर आपको डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you.